शादरपूर जहासी खजुराओ प्रोजेक्ट एनेच 49 पर जबलपूर कंपनी लिमिटेड द्वारा संचालेद 15 टोल प्लाजा के करमचारी यात्रियों से मनमाना चार्ज वसूल कर रहे हैं हरपालपूर निवासी मनोज गुपता ने बताया कि वह अपनी पत्नी की डिलिवरी कराने हरपालपूर से छतरपूर कार से आ रहे थे उनकी गाड़ी में फास्टेक नहीं था टोल प्लाजा के करमचारीों ने 1.500 मनमानी धंक से नियम विरुद वसूल कर लिए मनोज ने उनसे बार-बार कहा कि कार का चार्ज मातर 40 लगता है परन्तो उन्होंने उनकी एक भी बात नहीं सुने बदाया जा रहा है कि टोल प्लाजा पर कार का चार्ज 40 रुपे लगता है परन्तो करमचार्यों द्वारा 1.500 वसूल किया गया आपके पास फास्टेक नहीं है तो आप करे में नहीं है हमारे पास अब कर रहें आप से अपके यूए मना कर रहें कि फास्टेक नहीं है हमारे पास अब चालीस रोपे की जगह डेड़ सो लग रहा है यह responsibility आपकी है ना हाट टोल पर फास्टेक आप लोग रखते हैं कस्टमा थोड़ी लाएगा फास्टेक आपके पास नहीं है आप ठीक है आप डेड़ सो रोपे लोग फास्टेक नहीं बनाना आपको मत बनाओ फास्टेक को कोई पास्टेक हम लोग नहीं बना रहा है हो चालीस की जगए 50 लग रहे हैं हमें कि यह responsibility आपकी है ना आप लगाओ फास्टेक हम मना थोड़ी नहीं कर रहे हैं कि आप नहीं लगाओ लेकिन आप तो उट्टी बात कर्राई हो पैराए हो कि हम नसेमैं नसा हम करते हैं कि रही कि पूरी बीदियो बना लिए हमने कोई बात नहीं हम देऊ देऊ हुआ कुल लीप तरे मीडिया वाले तो हरा पालपुर इसे डाल देऊ कि यह नाम दोना है मनोजी बुफता तौल पलाजा पर क्या समस्या यह हुई कि हम हर पालपुर से चतर पुर आ रहा रहा है थे डिलेवरी करवाने तो टूल पलाजा पर पहुंचे तो फास्ट टेक नहीं था गाड़ी में तो उन्होंने का फास्टेक नहीं है इसमें तो हमने प्रिक्ष नहीं लगा थी तो आप टूल काट दीजिए तो उन्होंने देट सो रुपे का टूल काता हमने चालीस रूपे तो टूल की लगते हिह उन्होंने का पच्चातर रुपए फास्टेक का चार्ड जो फास्टेक नहीं हुआ हुआ है गाड़ी में और पचातर पूरा पाइन लेंगे लगेगा आपको चार्च अब यह चाहते हैं कि कुछ ना कुछ उनके खिलाब भी तो कारवाई होनी चाहिए आम पब्लिक परेसान हैं पब्लिक निकलेगी इसी तरह यह लूट मचाएंगे तब तो हो गया दादा जिली अलग से दिखाते हैं अगर वोईस ओफ राइट्स के लिए चतरपूर से विनोत कुपता की रिपोर्ट